दोस्तों चीता यकिनन दुनिया का सबसे तेज और फुर्तिला जानवर है क्योंकि ये काफी तेज गती से दोड़ता है लेकिन बुरी बात ये है कि चीता की आबादी अब पूरी तरह कत्रे में आ गई है लेकिन जब बात आती है चीते की तो ये क्या इतना कतरनाक है कि ये एक सेर को टकर दे सके क्योंकि सेर बाउदी बड़ावसक्ति साली होता है और सेर से लड़ना अच्छे अच्छों को बारी पड़ जाता है आज की इस वीडियो में हम चीता और सेर से जुड़ी काफी सारी जानकारियां जानेंगे और अंत में ये भी जानेंगे कि चीता और सेर में से कौन ज़्यादा पावर्फुल है और इन दोनों के बीच लड़ाई होती है तो यहाँ पर विजेता कौन होगा तो चलिए बिना टाइम बरबात किये शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं चीते की दोस्तों चीता आप पूरी दुनिया में गीने चुने बचे हैं भारत समेत एसेया के सभी देशों से चीते पूरी तरह विलुप्त हो चुके हैं आलांकि इरान में अभी भी कुछ चीते बचे हुए हैं लेकिन यासी ये कभी उलुप्त हो जाए कुछ कहार नहीं जा सकता है लेकिन हाँ अपरिका में अभी भी चीते मोजूद है लेकिन इनको सरंच्षण की बहुद आओ सकता है क्योंकि अपरिका में पाई जानी वाली चीतों की संक्या में कोई भी बडोतरी नहीं देखी जा रही है इसके पीछे कई कारण है, जिनमें सबसे बड़ा कारण यह है कि इनकी प्रजनन समता में कमी आ गई है और दूसरा सबसे बड़ा कारण यह है कि सेर लखडबगा तेनदवा और अफ्रिकन वाइल डोग जैसे सिकारी कुट्ते इनके साउकों को बड़े होने से पहले ही मार देते हैं जिस कारण भी इनकी जनसंक्या वर्दी में भारी गिरावट आ रही है तो दोस्तों अब चीते की सारी रिक्मिसेस्ताओं के बारे में भी जान लेते हैं चीते का सरी लंबा होता है और इनके पेर भी बहुत लंबे होते हैं और इनी लंबे पेरों की मदद से इनको तेज गती मिलती है जब चीता अपनी फुली स्पीड में दोड़ता है तो इसकी रप्तार 120 किलो मिटर तक पहुँच जाती है और इसके दोरान चीते के पेर भी ज़्यादातर आवा में ही रहते हैं अगर इनके वजन की बात करें तो चीता 40-60 किलो ग्राम तक भारी होता है और लंबाई के मामले में लगबग 1.1 मिटर तक लंबा होता है तो यहाँ पर हमने चीते के बारे में कापी सारी जानकारियां ली और अब हम जानेंगे सेर से जुड़ी कुछ जानकारियां दोस्तों सेर बहुती ताकतवर और खतरनाग सिकारी होता है और सेर ज्यादातर बड़े जानोरों का सिकार करने के लिए जाना जाता है क्योंकि सेरों के प्राइड बढ़े होते हैं जिनका पेट बरने के लिए ज्यादा बोजन की आउसकता पड़ती है इसलिए सेर उतना बड़ा सिकार करते हैं जिससे कि पूरे जुन्ड का पेट आसानी से भर जाए नर सेर बहुत कमी सिकार करते हैं और वो ज़ाधातर टाइम आराम फरमाते हुए बिताते हैं लेकिन सिकार करते समय सेर गजब की फूर्ती दिखाते हैं क्योंकि अपने सिकार का लगबग 80 किलोमेटर प्रती गणटे की रफ्तार से फीचा करते हैं और ये ऐसा करने से पहले दबे पाउं सिकार के नजदीक पहुँचते हैं और फिर अचानक सिकार पर अमला कर देते हैं सेर के वजण की बात करें तो सेर का वजण 240 किलोग्राम तक होता है और ये 2.5 मिटर तक लंबे होते हैं लेकिन सेरों का जबड़ा चीते के जबड़े के मुकाबले कहीं गुना बड़ा और मजबूत होता है जिसे के ज़्यादा ताकतवर होते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हमने चीता और सेर के बारे में काफी सारी जानकारियें ली और यहाँ पर लगबग सबी बातों में चीते के मुकाबले सेर कहीं गुना आगे हैं इसलिए चीता पर सेर आसानी से भारी पड़ेगा और कई बार सेर के द्वारा चीता का सिकार करते हुए देखा गया है दोस्तों चीता सेर से दोड़कर अपना बचाओ तो कर सकता है लेकिन वह सेर से लड़कर कभी जीत नहीं सकता है इसलिए यहाँ पर विनर एक सेर ही होगा वेसे आपका इस फाइट के बारे में क्या कहना है आप भी अपनी राए नीचे कमेंट बोक्स में जरूर बताना तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को यहीं खतम करते हैं और अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई